नवस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का कना सफारिविंग यूटुब चैनल पे दोस्तों वीडियो में जैसे कि आप देख रहो ये बारिसवाला प्याज है और इस बार मैंने बारिसवाला प्याज लगाए अपने खेत में तो ये जो खेत है ये पूरा साथ एकड़ का खेत है और यहाँ पे लगबख 20 केजी प्याज लगाया है मैंने 20 केजी की नरसरी तयार करी थी प्याज की इसकी जो नरसरी है वो मैंने 4 जून 2021 को तयार करी थी और इसका जो प्लांटेशन यहाँ पे मैंने 19 जुलाइ 2021 से लेकर 28 जुलाइ 2021 तक यहां पर अलब्वक 9 दिन तक मैंने यहां पर प्याज लगाया तो आप देखे इस टाइप का हो रखा है अभी बारीस वाला प्याज है जो नासिक वाला प्याज बोलते हैं अगर आपने भी बारिस ओला प्याज लगाया है तो कमेंड बॉक्स में अपनी राई दे कि किस तरगा आपका प्लाट है और प्याज की स्थेति केसी है बारिस हो रही है सुबह के लगबग आन बच चुकिए और बारिस हो रही है देखें ऐसा मोशम 15 दिन से एसा ही मोशम हो रखा है नह धूप निकल रही है नह पानी बन हो रहे है अगर आपके याँ भी एसा मोशम हो रहा है तो कमेंट करके बताईए कि फसल केसी है और कौन-कौन सी फसल आपने अपने खेत में लगाई है तो ये एक बकरी पालन के साथ में खेतिवाडी का काम भी चलू हो गया है और बहुत बहुत बाईयों का कमेंट आ रहा है तो दोस्तों ये थोड़ा साथ इस बार बीजी सेडुल हो गया है जो पारमपरिक खेती है उससे हटके मैंने पहली बार इस टाइब की खेती करी है मैंने प्याज भी लगा है इस साल मिर्ची लगा ही है अभी टामाटरल का प्लानटेशन हो रहा है तो जैसे ही यहाँ से फ्री होता हूं तो आपको वो से अच्छे अच्छे वीडियो मिलेंगे खेती संबंदीत भी और नए ने फार्मर सो भी आपको मिलाऊंगा जो गोट फार्म कर रहे हैं कि फिस फार्मिंग कर रहे हैं उनसे भी आपको मिलवा हूँगा और इनके भी वीडियो में डालेंगे तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अगर आप प्याज की खेती कर रहे हो तो कौन-कौन सा इसमें खाद डालना चाहिए कौन-कौन सा इस्प्रे करना चाहिए वो भी आप कमेंट करके बताइए ताकि मुझे काफे हद तक मदद मिलेगी धन्यवाद दोस्तों